वर्धा केकेळझर में यादव काल की पाषाण मूर्ति मिली है। यह मूर्ति केळझर में तुलजापुर nagpur रोड के बुद्ध विहार क्षेत्र में मिली है। इलाके के एक खेत में बकरियां चरा रहे एक चरवाहा की नजर इस मूर्ति पर पड़ी। आगे की खुदाई के बाद यह मूर्ति बाहर निकाली गई है। पुरातत्व विभाग ने जानकारी दी है कि 44 सेंटीमीटर मोटी और 5 फीट ऊंची मूर्ति 13वीं सदी के यादव काल की है। इस मूर्ति को ठोस पत्थर में तराश कर बनाया गया है। यह एक ऐतिहासिक मूर्ति है और ज्ञात होता है कि यह मूर्ति जैन धर्म के तीर्थकार वृषभ पंत महाराज की है। सेलू तहसीलदार डॉक्टर स्वप्निल सोनवणे और सेलू पुलिस प्रशासन द्वारा सावधानी बरती गई है। पुरातत्व विभाग के अधिकारी अरुण मलिक, श्याम बोरकर, शरद गोस्वामी, दीपक सुरा, सोनू कुमार बरनवाल ने केळझर जाकर मूर्ति का निरीक्षण किया। मूर्ति को आगे के सर्वेक्षण के लिए nagpur में पुरातत्व विभाग को सौंप दिया गया है। मूर्ति को nagpur के सेमिनरी हिल स्थित पुरातत्व भवन में रखा जाएगा।
कामकाज सुरू असताना अ, मूर्ती आढळून आली. मूर्ती आढळून आल्यानंतर अ, तालुका प्रशासनाच्या वतीने पुरातत्व विभागाशी संपर्क करून त्यांच्या अधिकाऱ्यांना काल इथे बोलवण्यात आलं. पुरातत्व विभागाने विहित पद्धतीने काल दिवसभर अ, उत्खनन केलं आणि साधारणतः रात्रीच्या सुमारास अ, ही मूर्ती बाहेर आपल्याला का- काढण्यात यश आलं. मूर्तीचं वजन दोन ते तीन टन आहे. आज देखील पुरातत्व विभागाचे अधिकारी इथे नि- येऊन सदर मूर्ती ताब्यात घेऊन nagpur येथील पुरातत्व विभागाच्या म्युझियममध्ये ती मूर्ती घेऊन जाणार आहे. केळझरमध्ये यापूर्वीच्या कालावधीत देखील अ, वेगवेगळ्या प्रकारच्या मूर्ती सापडलेल्या आहेत. काल या मूर्तीची जी प्राथमिक माहिती पुरातत्व विभागाकडून आम्ही घेतली तर ही मूर्ती तेराव्या अ, शतकातली मूर्ती असल्याचं त्यांनी सांगितलं आणि अ, ज्या अर्थी ही मूर्ती इथे सापडली त्या अर्थी या भागामध्ये त्या काळामध्ये एक भव्य असं अ, सांस्कृतिक नगरी देखील असू शकते. पुरातत्व विभाग अ, ही मूर्ती अ, nagpurला नेऊन याबाबत सविस्तर अ, रिसर्च करणार आहे. त्याचे रिसर्च पेपर प्रसिद्ध झाल्यानंतर पर्यायाने बौद्ध विहार आणि केळझर येथील पर्यटनाला निश्चितपणे चालना मिळेल. प्रशासनामार्फत इथे अ, गेल्या एक दोन दिवसापासून पोलीस बंदोबस्त आपण ठेवलेला आहे आणि आज अ, रीतसर पद्धतीने सदर मूर्ती आपण पुरातत्व विभागाकडे हँडओव्हर करणार आहोत.
INBCN NEWS के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।